हाई दोस्तों आज के स्क्लास में आप सब लोग का स्वागत है आज के स्क्लास में बात करने वाले हैं दी-स ओलजर चाप्टर के बारे में यहाँ पे दी-स सोल्जर चाप्टर को आपको बहुत अच्छे से समझाएंगे अच्छे से प्रॉपर हिंदी बताएंगे जैसे यहाँ पर दीखे एक तरफ हिंदी रहेगा आज हम सोचे क्यों ना आज असको लाइव जाके हम आपको समरी पढ़ाए ताकि जो भी आपका समस्य आगर हो कोई भी समझने में कुछ भी थोरा सा भी जरा सा भी तो आप हमसे लाइव पूछ सके आज हम देखते हैं कि लाइव अच्छा रहता है या रिकॉर्डेर रचा रहता है क्योंकि हम कोसिस करेंगे आपको अच्छे से भी पढ़ाने को अच्छे से बताने को और आपको अगर कोई भी डाउट होती है वो आप हमसे पूछेगा जरूर ठीक है चलिए हम यहाँ पे दी सोलजर चाप्टर को स्टार्ट करते हैं बाकी जितने लोग आ चुके हैं सभी लोग बिलकुल अच्छे से देखेगा इस चाप्टर से बहुत सारे सवाल आते हैं अपने देश के परती जो देश वक्ती होती है वो इस चाप्टर में बहुत अच्छे से बताया गया है तो होप सो आप लोग को ये चाप्टर बहुत पसंद आएगा साती साथ आपको ये रक्ता जो मारने वाला प्रक्रिया होता है वो नहीं मारना परेगा यहाँ पर असली में आसानी से आप समझ सकते हैं तो क्या स्टार्ट करें हम लोग बताईए एक बार जल्दी से कमेंट स जी सर, ओके सर, ठीक है, और जड़ा से शेयर भी कर लीजिए, आज साइध नोट इवेकिसन नहीं गया है, तो कमी लोग आप आए हैं, तो आप लोग जल्दी से जल्दी एक बार सेयर कर लीजिए, सबी लोग के साथ, ताकि और सारे लोग आ जाए, और हम उसी तरीके से आपक है इस writing गारे कहानी है उसी को आज हम लोग बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, और आपको अच्छे से पढ़नी है, तीक है, अगर बात करें, इस चैप्टर को लिखें, कौन है दिस पर गूपर जी है रूपर्ड ब्रूप जी यहाँ पे लिखे हैं ठीक है उसके बाद अगर बात करें इनकी जन्म कब होती है इनकी जन्म होई थी 3 अगस्ट 1887 को यानि 3 अगस्ट 1887 को United Kingdom में यानि UK में बोल सकते हो साथी साथ इनका निधन कब हढ़ा है दा ये कब किये हैं 23ड अपरिल 1915 को इनका निधन हुआ है काँं पे ग्रेस में निधन हुआ है तो यह वी आपको रॉपर्ट बुग क्या इनका निधन हुआ है निधन का तिती था इस रॉying का निधन बारहने यह बहुत ज़्यादा होती है तो यह आप सीख गए ठीक है अब चलिए अब हम लोग सारांस समरी देखना स्टार्ट करते हैं और इसके बारे में एक तो यह है अभी हम आपको यहां पर जो लिखा हुआ है हम आपको बहुत अच्छे से समझाएंगे और दूसरा यह कि हम आप आपको लास्ट में अपने तरफ से ठीक है अपने तरफ से हम आपको प्रॉपर्ली समरी शारांस को करवाएंगे ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो अपने तरफ से भी हम आपको अच्छे से एक बार फर से पूरे चाप्टर को बताएंगे तो चलिए अब और सारे पंदुर को होता है ठेक है अब को स्ट है आपको उसका एंसर देना है जबाब देना है कैसे अप उसका अनसर लिखेंगे आई यह देखते हैं आइसे लिखना है do very beautiful sonnet composed by Rupert Brooke मतलब these soldier एक क्या है बहुत ही सुन्दर एक sonnet है जो की compose किया गया है लिखा गया है किसके द्वारा Rupert Brooke जी के द्वारा these soldiers एक बहुत ही सुन्दर sonnet है अब sonnet यहाँ पे क्या होती है sonnet होती है है 14 पंक्ति वाली कवीता ठीक है 14 लाइन का जो है क्या होता है पोयम होता है ठीक है और तो इसको कहते हैं octave ठीक है octave और इसको कहते है से स्टेट ठीक है तो सॉनेट के बारे में यह थोड़ा समझानकारी दिये हैं जो सॉनेट होती है वो 14 पंक्ति की अभीता होती है और उसमें 8 और 6 पार्ट में डिवाइड होती है ठीक है तो यहां भी आपको जाने को में एक बहुत ही सॉनेट है रूब्ट ब्रूप जी के दौरा लिखा गया देश्वक्ति को giorni मतलब बहुत है ृक्ति यह जो है क्या चींट से भरा हुआ है यह क्यान देश वक्ती से भरा हुआ है यह देश वक्ती से भरा हुआ है कभी वर्नन करते हैं उस feelings को उस जो feeling रहती है कोई भी soldier के अंदर जो feelings रहती है ठीक है उस soldier को यहां पर दर्साय है जो गये हैं दूसरे foreign country गये हैं अपने देश के लराई के लिए ठीक है अपने देश के बचाने के लिए लराई के लिए गये हैं ठीक है युद पे अपने देश की और से तो उस English soldier के लिए जो है English soldier के feeling को यहां पे बताते हैं के बारे मिव यहां पे लिखते है missing को बताते हैं ठीक है उसकी जो फीलिंग्स यानि भावनाएं जो होती है जो भी अंग्रेजी सैनिक है उसके बारे में यहां पे इन्हों ने लिखा है ठीक है चलिए तो आगे हम लोग बढ़ते हैं यहां तक आपको क्लियर हो गया होगा कि दी सोल्जर चाटर बहुत ही सुन्दर साब सॉनेट है जो कि रूपर ब्रोग जी के दौरा लिखा गया है और इसमें पूरा का पूरा यह देश भक्ती से बढ़ा हुआ है इसमें कभी ब्याक्या करते हैं उस सैनिक के भाबनाओं के बारे में जो कि थिक है इन लगती है अगर युद्ध में उनकी मिर्फ मिर्तु हो जाती है ठीक है अगर वह फील्स करते हैं वह वह उन्हें लगता है ठीक है इस जगह पर उन्हें डफनाया जाए दफनाया जाएगा तो वो जगह हमेशा के लिए इंग्लेंड का हो जाएगा ठीक है वो जगह क्या होगा हमेशा के लिए इंग्लेंड का हो जाने वाला है तो यह कभी ऐसा क्याते हैं ठीक है देखो में यहाँ पर क्या बूला गया है कभी जो है उस soldier के feelings के बारे में बताते है जो की गए हैं कहां पे बीदेश अपने देश के लिए लरने के लिए जैसे अभी क्या है जैसे की पता होगा रसिया युक्रेन में युद हुआ था तो रसिया के सूलजर गए थी यूक्रेन तो यूक्रेन जो गए रसिया के सूलजर ठीक है मतलब यह हुआ अपना क्या चीज यह हुआ मालो रसिया ठीक है यह हुआ रूस और यह यहां पे हुआ यूक्रेन ठीक है अब यहां पर क्या होता है रसे के सोलजर गए यूक्रेन में तो अब यहां पर यह जो सोलजर लोग हैं यह सब यह सब सूच रहूंगे न कि अगर अगर हम यहां पर मरते हैं तो हमें दफना दिया जाएगा यहीं पर क्योंकि ऐसा उतना दूर ले नहीं जाया जाएगा ठीक है तो ऐसा है तो पहले तो ले नहीं जाया जाता था आप तो ऐसा है कि कहीं पी सहीर होंगे तो उसको ले आया जाता है ठीक है तो पहले यह मतलब कभी ऐसा सोचते हैं कि वो जैसे दूसरे देश घायत यह सुचते हैं कि अगर उनकी मेलटो हो जाती है तो जहां पिवह स्थे दूसरे देशक में जैसे गए है उस देश में जैसे मेरेगा जाएगा तो जहां पर क्या होता है उस देश का मतलब उस बैक्ति का एक्तम हो जाता है वहाँ पर और कुछ नहीं किया जाता है Сам mooi 4 जहां पूछ पर दनाए जाएगा वह हमीसा के लिए इंग्लेंड का हो जाएगा क्य dudATH हमीसा क्लिए इंग्लेंड का होजाएगा अंकी देश 나왔 है खापनहां वो बोल रहे हैं था कि चलीए आगे बढ़ते हैंत चैके बढ़ते हैं sponsors he considered the peace of the foreign land to be England because he was born and brought of in England ठीक है वो consider करते हैं वो बीदेशी भूमी के टुकरे को ठीक है वो foreign land के उस peace को consider करते हैं मानते हैं कि वो हमेशा के लिए England का हो जाएगा to be England वो हमेशा के लिए England का हो जाएगा because क्योंकि he was born and brought of in England क्योंकि वो जन्म लिये हैं और बरे हुए हैं कहां पर इंगलेंड में तो यह इन्हें जहां दफनाया जाएगा वो जमीन हमेशा के लिए कहां हो जाएगा क्या हो जाएगा वो जमीन हमेशा के लिए हो जाएगा किसका वो जमीन हमेशा के लिए हो जाएगा इंगलेंड का ठीक है he also expressed his sense of gratitude of his country for everything he got there ठीक है और वो उसको भी दर्साते है ठीक है और वो जो है मतलब क्या है he also expressed वो अपनी उस चीज़ को भी दर्साते हैं his sense of gratitude मतलब उनके दिल में जो देश के पड़ती जो क्रितग्यता थी ठीक है gratitude जो है क्रितग्यता जो थी ठीक है तो उसको भी दर्साते हैं देश उस पर जो उपकार किया था उस सीज को भी यहां पर दर्साते हैं जो भी उनको वहां पर उनके देश में मिला था the flower जैसे उनको फूल मिला था the air he breathe जो उनको fool मिला था मतलब उसके लिए वो कृतागित थे ठीक है जो इनको वहाँ पे हवाई मिली थी जो सांसे लेने के लिए इंगलेंड में उसको याद करते हैं the laughter that the laughter that he had learned from friend वो हसना जो अपने दोस्तों से वो सीखे थे हर चीज के लिए ये gratitude अपना आपको लिखना ही लिखना है ताकि examiner जो आपको वहाँ पे copy जो check करेगा जो check करने वाले बैक्ती होंगे अगर आपकी exam में ये summary लिखने को भूला जाएगा तो उसमें जो check करेंगे अगर वो ये last line आप लिख देते हैं तो simple से पोयम बाई रूपर्ड ब्रुक वेर ही हैस सोज दी पोईट ग्रेट लव फोर हिस मदर लेंड ठीक है फाइनली अंत्ता दिस इस एन ओसम पोयम बाई रूपर्ड ब्रुक कि ये एक सांदार कवीता है रूपर्ड ब्रुक कवीता में बहुत अच्छे से दर्स आये हैं ठीक है चलिए अब हम यहाँ पे आपको अपने तरफ से समझाना सुरू करते हैं और आपको अच्छे से बताते हैं इस पूरे चैप्टर के बारे में और उससे पहले आपको बता दे कि अगर आप लोग इंस्टॉल नहीं किया हैं तो कर लिजेगा वहाँ पे बहुत ही अच्छे से आपको पूरा अभी से अभी भी कम समय बाकिया है उत्रा में भी आप पूरे अच्छे से कोर्स अपना कंप्रीट कर सकते हैं सारा सब्जेक के लिए तो जाके एजुकेशन पता है दी सोलजर चाप्टर है ठीक है क्या है अगर्ट कि अधिस ओल्जर चाप्टर ठीक है दी सूलजर यानी एक सैनिक ठीक है एक सैनिक चाप्टर है अपने पास अब चलिए इसके बारे में जानते हैं चलिए तो दी सोलजर अपने पास चैप्टर है इसको लिखे कौन है अगर बात करें इसको लिखे कौन है इसको लिखे कौन है ठीक है इसको लिखे कौन है तो इसको लिखे हैं रूपर्ड ब्रुग जी ठीक है याद रखेगा नाम रूपर्ड ब्रुग जी ठीक है रूपर्ड ब्रुग जी इसको लिखे हैं अगर बात करें हम रूपर्ड ब्रुग जी जो है ना ये कैसे कभी है ये कैसे कभी है तो ये है वार पोईट ये कैसे कभी है ये है वार पोईट ठीक है याद रखेगा और ये जो लिखें है ये जो लिखें है अपने पास यहाँ पे ठीक है ये जो दी सोल्जर लिखें है ये जो दी सोल्जर है ये क्या है ठीक है ये दी सोल्जर है क्या ठीक है तो यह दी सोल्जर है क्या चीज वार पोयम रूपर्ट बुरुक जी के दौरा यह वार पोयम लिखा गया है ठीक है और यह क्या है यह वार पोयम है क्या तो यह है दी सोल्जर चाप्टर जो है तो यह जो है एक वार पोयम है और ये और क्या है तो ये है सॉनेट ठीक है ये क्या है ये है सॉनेट ठीक है सॉनेट क्या होता है सॉनेट क्या होती है सवाल तो ये भी आता है आईए हम आपको वह भी समझाते हैं ठीक है दी सोल्जा चैप्टर को समझ रहे हैं बहुत ही आसान से ये के से हम लोग दो भाग में बाड़ सकते हैं ठीक है स्वानेट होती है कुल मिला के 14 लाइन बाली कवीता होती है ठीक है 14 लाइन का यह होती है कोयम ठीक है तो इसमें जो है मतलब पहला लाइन जो होता है मदलब पहला आठ लाइन जो होता है और अंतिम जो होता मेर guess तो यह तो Cisco क्वल मिला की जाता है इससे पूछा ही जाता है कि से से स्टेस्ट है ठीक है तो यह अंतिम का छे लाइन हुआ यह होती है इस पूरे चैप्टर के बारे में और साथी साथ अगर रूपर्ड बुरूग जी के जन्म के बारे में बात करोगे तो 1887 में निधन हो जाता है ठीक है तो यह Rupert Brook जी के बारे में है इस Chapter में जहां तक क्या बात किये है Rupert Brook जी के बारे में अगर और जानकारी चाहिए तो और जानकारी जालिए हमांको देते है Rupert Brook जी का जन्म कहां पे होता है Ing usa England में होता है ठीक है यानि ये क्या थे यह English point थे ठीक है यानि इनका जन एक तरीके से बोल सकते हो UK यानि United Kingdom में हुआ था इसमें क्या चीस बात किये हैं इस पूरे chapter में देश भक्ती के बारे में बात किये हैं अपने देश के परती क्या प्रेम है उसके बारे में बात किये हैं अपने देश के परती जो कृतक गिता जो gratitude था उसको यहां पर दर्सा आये हैं यह बोलते हैं यह यहां पर बेसिकली इस पूरे chapter में यह दर्सा आना चाहिए जो कभी का feeling था ठीक है यह जो यहां पर दर्सा आये हैं कि जो भी सैनिक हैं इंग्लेंड के वह जैसे कि दूसरे देश गए हैं अपने देश के तरफ से लडने के लिए अगर उनका उस देश में अगर निधन हो जाता है दूसरे foreign country में अगर निधन हो जाता है तो उस foreign country में जहां पर उनका निधन होगा अगर जहां पर उन्हें दफनाया जाएगा तो वो जमीन जो है न वो धर्ती जहां पर उन्हें दफनाया जाएगा बीदे तो बहुत ही एक सांदार चाप्टर है जहां पर अपने देश बक्ति के बारे में रूपर्ट ब्रुग जी बहुत अच्छे से बात किये और यहां पर बहुत अच्छे से सासा किये यह जानकारी तो आपको उमीद करते हैं समझ में आया होगा अच्छे से सारा चीज आपको क्लियर होगा कहीं से कोई दिक्कत नहीं ह तो यहां बताइए कैसा लगा है क्योंकि हम जानना चाहते हैं क्योंकि हम जिस तरीके से आपको बताएं उमीद तो हम यतना करते हैं कि अपको थोरा साथ जरूर परसंद आया होगा अच्छा तो जरूर लगा होगा चैटर में आपको कोई फाइद्यवन साबित होगा जैसे कि आपके एक्जाम में जैसे समरी लिखने को बोला जाएगा वो आप समरी आसानी से लिख सकते हैं आपके एक्जाम में बहुत सारा objective questions बन जाएगा बहुत सारा subjective questions आप यह चोटा सा समरी को देख के आप बना सकते हैं है न तो कैसा लगा कि आप हमें जरूर से बताएए ठीक है कि कैसा लगा बताएए चलिए है ओके यहां तो ऐसे लग रहा है कि आप लोग को समझ में आया है ठीक है ठीक है बाकी festival वगरा है तो सब लोग आराम से अब enjoy करिए फिर हम लोग मिलेंगे festival के बाद बहुत अच्छे से आगे और भी chapters को compete करेंगे इसके objective questions को भी देखेंगे ठीक तो बस हम आपसे इतना बोलेंगे कि आप हमारे channel के साथ जोरे रहे हम आपके साथ है exam के वक तक और बहुत सारे chapter सुरू करेंगे बहुत सारे subject को सुरू करेंगे और उसके बारे में proper आपको जानकारी मिलेगी अभी जैसे आप देख रहे होंगे पक चुके होंगे जो अब को आपके बहार बोर्ड के लिए आपके बोर्ड एक्जाम के लिए हर हमेसा हम लोग साथ रहेंगे हर एक जानकारी आपके साथ साजा करते मिलेंगे ठीक है तो चानल को सब्सक्राइब कर लीजेगा बेल आकन और लिजे और इस वीडियो को जरूर से लाइक कर था जो बहुत है चलिये तो आजके इस क्लास में बस हम लोग इतना ही रखते हैं आप लोग से लास्ट में जाते जाते हैं आप को इतना बोलेंगे आप लोग गिश्चम को कि ट्राइब आक इसक डेय'llाar अब पर जाते हैं कुछ लोग को यह दिक्कत होती है नहीं समझभाया देखो क्या नहीं समझभाता है यहां पर पूछ सकते हैं और साथी साथ आप मेंली यह है कि आप अगर अच्छे से एप को यूज करना जानेंगे अच्छे से देखेंगे तो आपके लिए बहुत ज़्यादा फाइदे मन्द होगा क्योंकि यहां पर मॉडल पेपर पिछले साल के कुर्शन पेपर वह सारा चीज अबलेवल है जो कि आपको पढ़ना है चैप्टर वाइज अब्जेक्टिव सब्जेक्टिव यह सब फ्री में अबलेवल है और बाकी कुछ कोर्सेस भी आपको वहां प पढ़ाई जारी रखे फिर हम लोग मिलेंगे अगले क्लास में तब तक लिए बावाई